Hello Everyone, Welcome to Quant Study हमारा आज का टॉपिक है Ratio Proportion का Part 2 जिन बच्चों ने Ratio Proportion का Part 1 नहीं लगाया तो उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप लोगों में यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें उसके लाबा हम फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी एक्टिव हैं ये रहे उनके डिरेक्ट लिंक्स आपकी स्क्रीन पर जिन बच्चों ने हमारा पार्ट वन Ratio Proportion का पार्ट वन नहीं लगाया तो उन बच्चों के लिए लिंक जो है पार्ट वन का वो डिस्क्रिप्शन में अवेलिबल है आप इस टॉपिक को कॉंटिन्यू करने से पहले उस टॉपिक को ज़रूर पढ़ ले जिन बच्चों ने हैं पिछला टॉपिक लगाया था Ratio Proportion का पार्ट वन अटेंट किया था उनको बच्चों के लिए ये कॉशन है आप इसे फटा-फट से अपनी कॉपिस पर सॉल्व कीजिए और मुझे इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताइए तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक आज का सबसे पहला कॉशन है अगर आपको याद हो जिन बच्चों ने पिछला पिछला जो फिर्स पार्ट है वो लगाया है उनको याद हो तो हमने फिर्स पार्ट एंड किया था तो quantities के बीच में fractional ratio को हम कैसे non-fractional ratios में convert करते हैं ये सीखके आज जो है तीन quantities के बीच में हम non-fractional ratios में convert करेंगे fractional ratios को ठीक है fractional ratios को convert किया जाएगा non-fractional ratios में तीन quantities के बीच में तो इसको करने के लिए जो trick है हम उसे कहते हैं hide method ट्रिक ये है कि जिस जिस जैसे for example a को हमने value assign किये 2 by 3 units की तो अगर हमें a की ratio a की जो non-fractional value निकालनी है तो उसके लिए हम क्या करेंगे a का lcm जो किये रहा 2 उसको हम multiply करेंगे बाकी दो यानि b और c के denominator से वैसे एगर हमें b का निकालना है non-fractional value तो b की numerator को हम a और c के denominator से multiply करेंगे similarly c का case होगा तो चली करते हैं इस question को solve आपने देखा कि a का numerator है 2 b का denominator है 4 c का denominator है 8 तो a के लिए हम 2 4 8 को multiply कर देंगे वैसे ही b के case में b के numerator 3 को a के denominator 3 और c के denominator 8 से multiply करेंगे similarly c के case में 5 4 3 आएगा इन तिनों को देखोगे आप कि जो इसमें even इमत तीनों equations में even even number है तो हम क्या करेंगे उसको पहले ही 2 से हम card देंगे तो 2 से नहीं इसमें 4 से कटेगा देखिए अब यह question आपको कैसे solve करना है 2 4 8 आगया हमारे पास a के लिए 3 3 8 आगया हमारे पास b के लिए 5 4 3 आगया हमारे पास c के लिए तो आप देख रहे हो कि तीनों में जो है 4 एक ऐसा number है जिसे हम remove कर सकते हैं ताकि हमारे जो multiplication है थोड़ी छोटी हो जाए तो a मेंसे हमने 4 remove कर दिया बी मेंसे 8 क्या होता है 4 into 2 होता है तो b मेंसे हमने 4 remove किया 8 remove किया तो उसकी जगा हमने 2 लिखते है क्योंकि 4 to the 8 होते है वैसी c मेंसे हमने 4 remove कर दिया ठीक है बेसिकल हमने 3 मेंसे 4 common लिया उनको आपस में काट दिया ठीक है अब हमारे पास बचा 2 into 8 a की वैलियो होगी 16 3 into 3 into 2 18 5 into 3 15 तो a और b और c की रेशियो जागी 16 into 18 into 15 चलते हैं next question पर तो हमारा question demand कर रहा है कि a b c की हमें ratio बतानी है जब a by 3 होगा b by 4 के equal और b by 4 होगा c by 5 के equal यानि यह तीनों आपस में भी equal होंगे अब आप देख रहे हैं पिछले question में जो था वो a ratio b ratio c था इस question में equation इस question में equal किया हुआ है तो इस question को क्या करेंगे बहुत easy है यह question आपको बस एक चीज़ याद रखनी है जब equal to लिखा होता है तीन quantities के बीच में और उनका denominator हमें दिया होता है तो वही denominator उनकी ratio होती है यानि a को हम value assign कर देंगे 3 की b को हम value assign कर देंगे 4 की c को value हम assign कर देंगे 5 की तो यही आ जाएगा a is to b is to c हमारे पास आगे 3 is to 4 is to 5 ठीक है आते है next question पर यह question आ गया थोड़ा complicated है वैसा ही है जैसा हमने पिछले question किया equal वाला ही है पर इसमें क्या है कि 2 by 3 दिया है 3 by 4 दिया 5 by 8 दिया है इसमें normally a के नीचे 3 सिरफ 3 होता तो तब तो सिधा-सिधा a की value 3 आ जाती पर इधर a के साथ 2 भी multiplied है अब देखते हैं ऐसे questions को कैसे करने है अब मैं आपने पिछले question मे वो हम 3 के नीचे ले आए ऐसा कर सकते हैं वैसे ही b में जो 3 b के साथ 3 था वो हम 4 के नीचे ले आए और जो c के साथ 5 था वो हम 8 के नीचे ले आए अब आपको बता है जब ऐसे जो exact quantity के नीचे denominator आ जाता है वो उसी की value होती है तो हमारे पास a is to b is to c जो है 3 by 2 is to 4 by 3 is to 8 by 5 आ आपको स्लौ्ड़ करना है तो हम क्या करेंगे कि अच्छा यहां एका सौल्व करना है तो हम क्या करेंगे a का L Sm लेंगे 3, b का लेंग सॉरी नीचेन अठाने बेंटर लेंगे 3 और c का लो रेंगे 5 3, 2 3, 2 5 45 वैसे ही b का आया 40 और वैसे ही c आया 48 तो हमारे पास a रैष्यों B ratio C आ गई 45 is to 40 is to 48 चलते है next question पर अब यह आगे non-fractional equation को equation को ratio में convert करना ठीक है non-fractional अभी तक हमने जो पड़ा उसमें भी equals to आ रहा था पर उसमें fractions थी ठीक है जैसे 2 by 3 of a हो गया या a by 3 हो गया ऐसी fractions थी यह non-fractional नहीं 4a equals to 3b है यह तो तो a is to b हमारे पास आ गया 3 is to 4 बिल्कुल इजी था ठीक है अब आते है next question पर if 4 equals to 7b equals to 5c then what is a is to b is to c पिछले question में तो 2 equation थी हम b को a के निचे ले आए और 3 को 4 के निचे ले आए और उसके सामने वाली values उनीकी ratios बन की पर इस question में तो 3 आ रहे हैं है ना तो इस question को कैसे करेंगे चली देखते हैं हमने सबसे पहले अपना solution लिखा a is to b is to c हमें final चाहिए अब इस question में भी hide method ही लगेगा ठीक है इसी को कहते हैं hide method a को hide किया और b और c की जो numerical value है वो हमने multiply करती तो a के लिए value आगी is 7 into 5 which is 35 वैसे ही b के लिए निकालना है तो हमने 7b को hide कर दिया 4 into 5 आगया 20 c के लिए 5c को hide कर दिया 7 into 4 आगया 28 तो a ratio b ratio c आगया 35 is to 20 is to 28 चलते हैं next question पर अभी तक हमने सिरफ ratio पर काम किया अब आपको ऐसे questions मिलेंगे जिसमें आपको ratio को एक exact value से compare करके एक answer राना होगा जो की होगा exact form में हर बार या answer तो ratio और percentage की form में नहीं हो सकता तो किस number किस ratio को जो हमने value assign की हुई है किसको exact value से compare करना है कैसे पता चलेगा वही चीज मैं आपको इस पार्ट में सिखाऊंगा पहला question हमारा कहा रहा है ratio है a is to b की 15 is to 9 if value of a is 60 what is value of b मैंने आपको बताया था जब भी हमें ratio मिलती है और हमें ratio में ही या percentage में answer निकालना होता है तो जो हमें ratio दी हुई है हम उसी को value assign कर देते हैं जैसे a is to b है 15 is to 9 तो हम assign कर दें के a की value है 15 unit b की value है 9 unit ठीक है अब पर इस question में हमें exact value निकालनी है b की ठीक है तो हम क्या करेंगे question वैसे ही शुरू होगा a को हमने 15 यूनियट मान लिया b को हमने 9 यूनियट मान लिया अब हमने a की ratio वाली value assume किये जो कि है 15 units पर question में हमें A की एक exact value भी दी गई यह जो की है 60 तो क्या करेंगे हम 15 unit को 60 से compare कर देंगे अगर question में B की exact value दी होती तो हम 9 unit को उससे compare करते है पर question में A की exact value दी है इसलिए हमने 60 को उससे compare कर लिया अब आपको पहाँ चल गया ना कि जो हमने value assign की है उसको किस number से compare करने किस की assign value को किस से compare करने यही है वो चीज़ ठीक है 15 को 60 से compare किया 15 units की value है 61 unit की value आ गई 4 तो हमें B की exact value चाहिए B की exact value बी की ratio वाली value की है 9 units तो exact value के लिए हम 9 units से 4 को multiply करतेंगे तो हमारा answer आजाएगा 36 चलते है next question पे A और B के बीच 15 is to 9 की ratio है अब इन्होंने का A is 30 greater than B यह 30 है यह exact value है हम question assumption पे ही शूरू करेंगे फिर end में जो भी question की requirement है उसके हिसाब से हम compare कर लेंगे exact value को हमने A को लिया 15 ह इन्होंने कहा है की A जो है B से बड़ा है दिख रहे है ratio में हा दिख रहे है क्योंकि A 15 ने B 9 ने तो A definitely बड़ा है अब A कितना बड़ा है A 30 बड़ा है जो की question की demand है और ratios में कितना बड़ा आ रहा है ratios में आ रहा है हमारा 15 minus 9 यानि कि 6 unit बड़ा आ रहा है ratio में हमारे पास 6 unit और equation में जो question ने demand किया है वो है 30 तो 6 unit को हम 30 से compare करेंगे 1 unit की value आजागी 5 अब उन्हें पूछा what is value of A 15 into 5 is 75 75 is the value of A चलते हैं next question पर अब यहाँ पर दिये ratio A is to B is 2 is to 3 and B is to C is equals to 6 is to 9 if value of A is 60 then B is how much less than C तो यह रहा इसका solution A is to B is to C को हमने लिया 4 is to 60 is to 9 यह कैसे आया मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था अब हमारे पास है कि value of A जो ratio में दी गई है वो है 4 unit यह सामने रहा आपके और exact value जो हमें question में दी गई है A की वो है 60 unit तो हम क्या करेंगे 4 unit को 60 से compare कर देंगे 60 exact value है तो 1 unit की value आगी 15 ठीक है अब उन्होंने का है कि B जो है C से कितना छोटा है जो हमें देख सकते है हमें छोटा दीकर है B 6 है C 9 है तो 1 unit की value है 15 C minus B करके पास हमारे पास आया 3 units तो अगर exact value निकाल लिए है तो 15 को हम 3 से multiply कर देगे तो हमारे पास answer आजाएगा B जो है 45 less है C से चलते है next question पर If X ratio Y is equal to 4 ratio 5 then यह equation दी गई है हमें इसकी value बतानी है क्या होगी equation भी हमें ratio में दी गई है तो हम assumption पर ही काम कर सकते है जब assumption पर ही काम करना है तो हम क्या करेंगे X को हम 4 मालेंगे Y को हम 5 मालेंगे और वही value हम put कर देंगे पहली equation में डालेंगे तो हमारे पास कुछ ऐसा आएगा 3 into 4 plus 4 into 5 4 जो है x की value है 5 जो है y की value है next equation में डालेंगे तो कुछ ऐसा आएगा 5 into 4 3 into 5 तो इन दोनों को हम देखेंगे तो पहली equation का जो total sum आया वो आया 32 दूसरी equation का जो total sum आया वो आया 35 तो हमारे पास इस equation की जो question में पुछ है हुआ उसका answer क्या आ गया 32 is to 35 अब यहाए next question वैसा ही question जैसे अभी तक मैंने आपको चीज़े पढ़ाई बिल्कुल वैसा ही है बस statement की form में है question कहा रहा है कि labor की reduction हुई है एक factory में suppose कर लो पहले 15 unit थे अब 11 unit हो गए है ठीक है अब जो हर laborer है यानि कि जब 15 पहले 15 थे अब 11 थे तो पहले 15 वालों की जो इधर का है कि wage increase हुई है हर labor की तो suppose करते हैं पहले हर labor को 22 रुपे मिल रहे थे पर घंटे के तो अब कितने मिलेंगे हर laborer को 25 रुपे मिलेंगे पर घंटे के उन्होंने बताया कि percentage decrease कितनी हुई है total wage में total wage में हमने बताना है laborers की ठीक है हर बंदे का नहीं बताना क्योंकि हर बंदे की तो obviously increase हो रही है total wage में total wage जो factory for example कुछ amount दे रही है न अपने laborers को काम करने के लिए वो total wage कितनी थी पहले total wage कितनी है अब और उसमें कितना reduction हुआ है हमें उस पे काम करने है तो देखते हैं इसको solution हमने क्या किया पुराने labor को labor force को 15 units मान लिया तो new labor force हमारे पास आगी 11 unit question से ही लिया हमने ratio से value लिया हमने ठीक है अब पर जो पुरानी जो wage थी per person उसको हमने 22 units माना और जो new wage आगी per person है ठीक है यही होती है total wage for example मेरी company में एक बंदे को मैं 10 रुपे दे रहा हूँ और मेरी company में total 10 बंदे हैं तो 10 इंडू 10 100 हो जागा यानि एक बंदे की salary और total कितने बंदे हैं उनको multiply करेंगे तो उनकी सब की value total wage आ जाएगा कि मतलब 100 रुपे आगे 330 units आया new new value को multiply करेंगे 275 units आया question पूछ रहा है कि कितना percentage decrease है यह तो आपको सामने ही दिख रहा है कि decrease है क्योंकि पुरानी 330 है नहीं 275 है तो decrease कितने का हो रहा है decrease हो रहा है 55 unit का इसी को percentage में डालेंगे तो 55 divided by 330 जो की old wage थी total multiplied by 100 50 by 3 हमारे पास आगया इसका answer अब हम ratios पर काम करेंगे अभी तक वैसे उसी पर ही काम कर रहे थे तो हमारा question कह रहा है कि A is to B है 1 is to 2 if 30 is added to both of them यानि कि A में भी 30 एड़ हो रहा है B में भी 30 एड़ हो रहा है तो उनके ratio बन जाएगी 3 is to 4 what is the new value of A आप एक चीज़ notice करो A और B में एक same number add हो रहा है न तो हम देखते हैं इसका solution कैसे करना है A और B लिखा हमने वैसी 1 is to 2 आगया A B 3 is to 4 आगया नया वाला A B 30 एड़ होने के बाद अब आप देखते हैं A A वाली value को compare करते हैं पहले थी 1 अब है 3 कितने units increase होए है 2 units increase होए है वैसे B वाली देखते हैं पहले थी 2 अब है 4 कितने unit increase होए है 2 unit increase होए है तो देख रहे हैं दोनों की common unit increase होए है और दोनों में जो number add हुआ वो भी common था जो की 30 है तो 2 unit को जो है हम compare कर लेंगे 30 से तो 1 unit की value 15 आगी उनने पूछे what is new value of A तो A की new value ratio क्या थी A की new value ratio थी 3 तो 15 को हम 3 से multiply करेंगे तो हमारे पास आजएगा new value of A 45 ठीक है next question पर आते है पहले question का तो आगे 45 next question आगे A is to be 1 is to 2 है 10 subtract किया दोनों से यानि की same amount दोनों से subtract हो रहा है new ratio बन जाएगी हमारे पास 2 is to 5 what is the original value of A चलो इसका solution देखते हैं वैसे ही जैसे पिछला question स्टार्ट किया था हमने 1 is to 2 लिखा A is to B की पुरानी value और A is to B की new value है 2 is to 5 10 subtract करने के बाद अब compare करते हैं इनको individually A की पुरानी value है 1 नई value है 2 कितने unit का increase हो रहा है एक unit का B की पुरानी value है 2 new value है 5 कितने unit का increase हो रहा है 3 unit का यह तकड़ बढ़ होगी एक जगा एक unit का increase हो रहा है दूसरी जगा 3 unit का increase हो रहा है और question हमारा कहा रहा है कि जबकि दोनों में से same चीज़ subtract होनी चाहिए ठीक है इनका gap निकाल लेंगे जैसे 2 minus 1 कितना आ गया 1 5 minus 2 आ गया 3 ठीक है अब यह जो gap निकल है इनको हम cross multiply कर देंगे यानि नीचे वाले का gap हम उपर वाली ratio के साथ multiply करें और उपर वाले का gap हम नीचे वाली ratio के साथ multiply करेंगे तो अब हमें क्या करना है पुरानी ratio को भूल जाना है अब हमें new ratio पर ही काम करना है हमने मानना ही नहीं कि हमारे पस ऐसी कोई पुरानी ratio थी अब हमारे पास जो भी है यह new ratio है फर्दर आपने देखा कि अब जो है 3 से 2 में 1 subtract हो रहे है 6 से 5 में 1 subtract हो रहे है तो यानि अब हमारे question सही direction में जा रहे है क्योंकि हमारे जो question कहा रहा था वो भी तो यही कहा रहा था कि 10 subtract होगा यानि कि एक same number subtract होगा अब 3 से 2 और 6 से 5 में आप देख रहे हैं कि 1 subtract हो रहे है यानि हमारे question सही direction में जा रहे है और 1 की value आजएगे 30, उनने पूछिए original value of A, अब मैंने आपको का था, पुरानी वाली ratio को हम भूल जाएंगे, तो original value A की क्या हो जाएगी, इस पार 3 unit हो जाएगी, ठीक है, पुरानी वाली नहीं रहेगी, इस पार हो जाएगी 3, क्योंकि पुरानी value हम भूल चुके हैं, ठीक then what is income of first person, ठीक है, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, income expenditure और saving का relation, पूरा explain करके बताया था, आपको कैसे याद रखना है, ठीक है, तो उसी से हम बनाएंगे कि income से अगर हम expenditure minus करते हैं, तो हमारे पास saving आ जाएगी, हमारी कितनी तनखवा है, उसमें से हम कितना ख दो बन्दे same amount save कर रहे है, थाउजन, तो पहली बात तो यह होगी कि हमें इन दोनों के बीच में जो individual बन्दे के बीच में जो gap आ रहा है, वो same होना चाहिए, तो क्या वो same आ रहा है, 3 से 5 के बीच में आ रहा है, 2 का gap, 2 से 3 के बीच में आ रहा है, 1 का gap, तो यह बिल्कुल same नहीं आ रहा, अब क्या करेंगे, हम इन ratios को आपस में minus कर देंगे, 3 को 2 से minus किया 1 आया, 5 को 3 से minus किया 2 आया, अब जो नीचे जो 2 दिखे रहे है, वो हम उपर वाली equation के साथ multiply करेंगे, उपर का 1 नीचे वाली equation के साथ multiply करेंगे, ठीक है, हमारे पास new ratios आ जाएंगी, 6 is to 4, 5 is to 3, ठीक है, यह आगी हमारे पास new ratios, अब इनका gap चेक करते है, 6 है income, 5 है expenditure, एक का gap आ रहा है, 4 है income, 3 है expenditure, एक का gap आ रहा है, gap हो कहा है, भई हमारा same, अब यह gap क्या है, expenditure, income, तीसी चीज़ का बची, saving बची, तो यह gap क्या है, saving है, हमारे पास 1 unit की value आगी, 1000 रोपीस, ज मैंने आपको बताया था, जब एक बार हम new ratios ले आते हैं, तो हम पुरानी ratio को पूल जाएंगे, तो first person की income क्या होगी, 6 units होगी, 3 units नहीं होगी, 6 units होगी, याद रखना, इस point में बच्चे बहुत confuse होते हैं, तो 6 को जब हम 1000 से multiply करेंगे, तो first person की income आ जाएगी 6000 रोपीस, इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और ये वीडियो अपने friends के साथ share कीजिए, thank you